जै हिंद वंदे मातरम और भारत माता कीज़े स्वागत है आपका दफॉजी शो में दफॉजी शो मेरी समाजिक जिम्मेदारी की तरफ एक विनम्बर कोशिश है इस शो से एकटा किया होगा हर पैसा भारत की वीर फाउंडेशन में जाएगा ताकि हमारे शहीद भाई बहन की फैमिलीज को कभी भी कोई भी आर्टिक समय सर ना आए उमीद करता हूँ आपको ये शो पसंद आएगा आपके एक लाइक, शेर और सब्सक्राइब से किसी की साहता हो सकती है क्योंकि मैं खुद एक एक से इंडिये हूँ और National Defense Academy में तीन साल ट्रेनिंग किया हूँ मैं समान करता हूँ हर उस भाई बहन का जो सरत पर है ताकि हम जैसे लोग आप और मैं आराम से जिंदगी जी सके जैहिंत फोन्स, भाई फोन्स का ऐसा है जो मैं इनिशिली था तो वाँपे 21 इस्टिशन थी लेकिन इन फोन्स, वह रेलिगेटरी हो गया था तो मैंनी बीपल रेलिगेटरी वह रेलिगेटरी हो गया था यह आदत नी थी लोग डर नी था बट नाउ इस लाइक वन रो सेंटी रूल इन डिया वाँ है नीए संटीशन यह के विइघताने था की जूलिख संटल गोजेसे और थे मिया कि यह रो ग्रड़ेटर जीख और आपर बेलत में ज है वह बन खादेन पड़े जाए जी से किसीसे चुपाना लिए अग्रेड मेरे रिए कलचुर है वजल रिए गैडमिक रिएक अगार कलचर है but that is one of the best thing इसको अब कोई भी सिक्स्टमर को लगे कि अगर वो बहुत सुन्दर है उसको एप्रिशेट करनी है चाहिए तो फिर वो सेंटर स्टेर पर जाता है और चलाता है इंडिया स्कॉर्डन त्रिशूल तो पूरी स्कॉर्डन जहां भी होती है बात्रूमें भी होते है तो तौले इसको तब तक देखते हैं जब तक वो आउट ओफोकस नहीं चाल जाती है पूरी स्कॉर्डन एक सो बीज आदमी तो थोड़ा क्रीपी है लिकिन हां होता है और इससे काफी पहले भी प्रॉब्लम्स आई है कभी-कभी इंस्ट्रक्टर्स की वाइस हैं स्ट्रेक्टर की बी अधिवेशन है तो इसको फ़नी हमारा थिशूल इस वन दो सेवन ट्रेशन ओफ इंडिया स्कॉर्डन तो कल को एक्जायम है पूने में बाहर आ गई अर्थ को एक आ गया और टूर्यम टूड गया इंडिया स्कॉर्डन मूवी देखेगी तो कल एक्जायम में अगर को ऐसे डिम करके ब्लैंकेट की नीचे लेकिन मूवी बक्का जाएगा तो हमारे ऐसे भी हो है दो-दो एक्जायम है सुभे और हम एक्जायम पढ़ते हैं केडिट्स तो और बट फिर भी मूवी गए हैं मूवी गए हैं और आके फिर पड़े हैं अंदेरे में और फेल भी ह हैं कुछ लोग बट टेडिशन है तो इदर आज इस नोट टो से वाइब तो दू एंड वही बात है तो बट इस गुट फन मूवी इस आर फन स्पेशली इंडिया स्कॉर्ण हमारा टेडिशन है कि हम एक बर मूवी हॉल में घुजगे तो सिस्टमर है सब तो भी स्टैंड विश्राम चलते हैं दौटते भी नहीं हैं और नो वन कें स्कुरू अस देर तो वियर लाइक बॉस तो मेरे फादर के टाइम से इंफाक्ट के स्कॉर्ण का बात हो रहता तो इसको ऐसे इंडिया स्कॉर्ण मिल गई बट मैं काफी लगई था कि मुझे इंडिया स्कॉर्ण मैं मिली क्योंकि मैं अपने आपको और किसी स्कॉर्ण में देख नहीं सकता अभी अफटर थी एस तो मैं ऐसा सोचता हूं कि अगर मैं किसी और स्कॉर्ण में मैं कैसा अजीब सा होता तो मदब एक को सुप्रियोर्टी कॉंटेक्स कहलो जो भी कहलो लेकिन वो प्यार है और तो मैं निए मैश्म में बहुत है कि पहला गड़ा एक्सपिरिंस गूड़ कुष्चन पहला रगड़ा एक्सपिरियोंस थीयसरे दूसरा दिन था तो मेरा ओस्टेटी देखना था कि मुझे कितना आईडिया है तो मुझे मुर्गा बनाया वह मैं बन लिया बर्ट फिर उस कि ऐसे ऐसे करना होता है। मुझे उसने बोला क्रीम रोल तुम मैं उसके शकल की देखा था कि भाई क्या खाना किया है। क्रीम रोल तो कहाने की चीजी थी, सैनिक स्कूल आरें थी वाली पाटी को पता था बट हम तो बब्ली स्कूल टाइप थे वहां पे जागी बजला हम सब। बट गुट फन गुट फन वर्थ इट। तो देखो यार लिबर्टी का तो ऐसा है कि पहले हर संडे मिलती थी अब हर संडे नहीं मिलती है। फिर मेरे टाइम पर मन्तली वन्स हो केजनली मिलने लगी कभी कभी संडेस को बट प्रवाइडेड यू पास यो डिस्टी जो डिल्स को एटेस्ट होता है और वह सेकेंड टर्म में होता है तो वह पास करो और तुम चले जाओ अमना लिवर्टी पे और मुसे पूछे तक ही लिवर्टी पे आउट और बाउंड तो हां कुछ केमिस की दुखाने होती है फिर वहां पे बुद्वार पेट करके ब्रॉथल है तो वह भी आउट और बाउंड है बट वहां पे कड़ेट्स जाते हैं वह पकड़े जाते हैं फिर उनका बैंड बचता है आकेडमी में तो वहां पे कोवर्ड ओपरेशन चलते हैं फिर लुस्त पाटी गूम रही होती है और हेर कट से पेचान लेती हैं केड़ेट तू ही दर आजा है तो ऐसा होता है फिर डे पे तुम सब आया होते हैं वहां पे डरे सहमें से कि मेंसाद क्या होगा मुझे कॉंसी स्कॉर्डन मिली कि तो कुछ लोग गुली देते हैं कि हंटर मत लेना है यह फोक्स आट मत लेना या ऐसा कुछ जो भी उनके मन में होता है तो तुम्में टेबल सब एक आड़ी में होते हो वहां पे करनल एंजन आयर अड़ी में थे देसे हम तो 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 तुम्हें है करके बलाते हैं क्या पब्लिक स्पीकिंग वगरा एक्टिविटीज और क्या इंटरस्ट है तुम लोग क्या अपने अपने आपको तीन सलवत कहां देखते हो तो ऐसे करके बटन मेरा बहुत बहुती शॉर्ट फॉर्ट स्ट्रेट फॉर्वर टाइब टाइब इंटरिजम मुझे से पूचा क पापा आगे स्कॉड़न कर दिया तो मुझे इंडिया स्कॉड़न मिलके वहां पे परेंटल क्लेम होता है तो अगर तुम्हारा भाई भी और तुम्हारा फादर भी उसकॉण में है तो तुम्हें उसी स्कॉड़न में भेज देते हैं तो ऐसे करके बट जैसे मेरा दोस्त ह तो वो मुझे बता रहा था कि सर मुझे से पूचा की वाट हर इंटरस्ट पहले पूरा इंटर्वीव चलता था दस मिनट हो गया लेकिं सो समझ यह रहा हूं जी स्कॉड़न में टाले तो उसने बोला कि सर इंटरस्ट आई लाइक वाचिंग मूवीज तो जैसे उसने बोल is very, it's like varies from what your term is, size, so like in junior terms you can sleep from around 3 to 5 hours. सब्सक्राइब तो तो तुम्हारी नीन अल्मस्ट कवर अब होई जाती है सुबह उठते हो वहां पर अपनी सीनियर को मिरिक दिखाते हो कि सर मैं ऐसे कपड़े ठीक पहने है मैं कोई परिश्मेंट नहीं मिलेगी क्योंकि अगर तुम्हें मिली तो उसको भी मिलेगी तो इसल करता है फिर इसके बाद ड्रिल, PT, academics, riding, firing वाटनॉट सुबह होता है पहले दो पीर्ड में फिर तुम वहां से आते हो फिर तुम बाहन से चेंज करते हो केडी में फिर ब्रेकफास जाते हो फिर ब्रेकफास से सीथा classes, classes में पढ़ाई कहने के लिए है लेकिन होती नहीं है त तो तुम रिलाक्स करते हो अपना रेकूप क्योंकि तुम्हें पता है वापिस जाकर तुम्हें भागना है क्रोस कंट्री फिर पीटी कंदी है फिर गेम्स भी खेल लिए है फिर स्टेडी पेड के बाद फिर कुछ सेशन होगा रात को भी शाइसे वो स्टेडी रोक ले तो तो उसकी त्यारी चलती है फिर छसी में तुम ठ्ड़ार रेसट करते हो तीचेस भी जादा पहशान नहीं करते है कुछ होते है जो सोने नहीं एद रते बड़ ठीयRed से बाद लूंच्स करते हो फिर आंकर क्रॉस कंट्री प्रैक्टिस होती है यां पीटी होती है यां गेम् तो फिर ऐसे करके चेन ओफ कमांड फॉल होती है और तुम इस चेन में चेन का हिस्सा हो फिर गेम्स के बाद पी-टी गेम्स अक्रॉस के बाद तुम स्टेडी प्रेट के लिए बैठते हो स्टेडी गेम्स के बाद डिनर के बाद कोई पी-टी ड्रिल कोई अकैडमिक्स तो कम होता है बट पी-टी यहां कोई सिट अपस यहां ऐसा कुछ सेशन होता है फिर उसके बाद आफटर लाइट सौर कोई सीनियर अकर बुला ले फिर से उसको थोड़ा सैटिस्वाइए करना जाना हो जाओ बट मतलब डिपेंड्स ऑन सीनियर अलसो बट रात को पूरी अकैडमी शांत बहर से दिखती है लेकिन होती नहीं अंदर काफी शांती की विशार कुछ बहुत कुछ चल रहा होता है तो ऐसी है रिमेंबर वंस की एक में सीनियर थे तो वह बता रहे थे कि जै में आऐ बहा हो गया है तो फो से नहीं गजय वहां कि अपैसे कि स्टॉंप से झाच सिन धिया तो बोलता कि एफ यू और वो रिमेंप एं पाज़ा नोई और शूद रहा है तो अजे पहर देपुत कुग टुर्ए अट बहां पहर से हो आज़ों की यह सब नोर्मल है तो ब तो बट थीक है इस पादर के टाइम पर भी था अभी भी है बट इस पार्ट आप अपर ट्रेनिंग और फिर उसके बाद तुम सुबह वापिस से रात को तकरीबन दस से बारा यह कभी और बी आगई यह सोते ही नहीं हो बट वह वेरी कर जाता है फिर उसके बाद सुबह देखो एर अकैडमी में ना अकैडमी से पहले सब कुछ भी मत सीखो लेकिन स्विमिंग पक्का सीखना ठीक है और इसका यह करने कि अकैडमी में स्विमिंग सिखाता कोई नहीं है तो मैं खुदी हाग पर मारके सीखना है और इंस्ट्रक्टर्स अच्छे हैं काफी वह सपो और जो प्रिपरेशन टाइम होता है खासकर जो जो जॉइनिंग लेटर कर दो तो अब स्विमिंग सीखना और जो टैन मीटर जंप का वहां थोड़ा बहुत डर लगता है लेकिन जब सामने जूनियर्स बैठे होते हैं और पीछे कोस्मेट्स होते हैं तो और सब को बुला स्कॉर्डन का नाम लेकर चिलाना है वो सब बांड होता है लेकिन स्टिल उससे थोड़ी हम्मत तो मिलती है तो स्कॉर्डन is the only thing we loved there तो तो विर वो 10 मिंटर हो जाता है तो it's nothing to worry about तो वस स्विमिंग सीख के जाना तो थोड़ा confident रहते हो तो तो निसीवा ने मैस काना ऐसा है कि मैस में खाना तो बहुत बड़ी है लेकिन मैस में जाने को नहीं मिलता है क्यों रास्ते में दोनों तरफ जलाद सार्जेंट्स खड़े होते हैं और दे मेक शोर की तो तो एंट फूट विच्व एत इन दे मेस बाकी मेस का खाना तो लाज वाव ऐसा खाना मैं जिंदी में कभी निगाया ना तो मेरे किसी कोस्मीट में फॉर बड़ाट सेख बट फिर ऐसे भी होते हैं हम बड़े हरामी तो हम क्या करते थे कि अपने सीनियर गाएट करते थ कि अगर तुम्हें कोई साजेंट रोक ले तो तुम्हारा सीनियर तुम्हें रिपलेस कर लेता है तो हम सीनियर करते थे और फिर सीनियर के साथ जाते थे मैस तो हमें सीनियर हमें साजेंट रोकते थे सीनियर हमाई जाकर अराम से खाना खाकर फिर आपके साथ भी सेम बागी खाना दो बहुत बड़ी है और फर्स्ट देगा मैं बजाता हूँ कि मैं मेरा अकैडमी में से 694 था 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 तो मेरे साथ मेरा कोस्मेट सतीश कुमार उसका भी 704 और एक और कोस्मेट था आशीश करके उसका 684 तो हम तीनों ने साथ में रिपोर्ट किया तो साथ में को रस्टे में आती है यह सब होता है तो मैं तो थोड़ा दर रहाता सची वेता हूं तो उसम resemble तो मेरा साथ में दोनों सroleनें स्कूल एक इन्जींग में धोङ और रिलैक्स थे तो उसमें स्कोर्ण फिजिकल फिटनेस ना तो यह वो इस मतलब हैंगिंग रहीं तो बाहर पता निंग क्या कर देश कर देश तो उनको स्पिरेट थे काफी टो तो फिर अन्दर गए उनके तो जैसी आये तो हमारे सामने से जखके आगे सारे सिक्ष्टमर जैसे उप खिलोना होते है ना खिलोना उसको देखके जैसे बच्चे एकसाइटेड होते हैं, विसे फिर उन्होंने पूछा कि कौन सा विच प्लेस, विच प्लेस, विच प्लेस, विच स्कूल तो सतीष कुमार से नालंदा चल, उसको ले गए कि भाई इसको ले खागा बारा इंडिया स्वच्टन का यह सीनि और फिर एक अमरावती फिर उसके स्कूल वाले उसको ले गए अब रह गया मैं अब पब्लिक स्कूल आर्मी स्कूल तो मुझ से पूचा हाँ विच स्कूल वाट अच्छा सोसा कमेर मैं चुसे स्टार्ट रोलिंग पाहला दे तो रहा इंडक्शन होता है तो इनिशली हनीमू वगर आप स्कूल वाड़े जो भी एक शीमेंट सी और एक सीनियर था ऑच बूलता है मुझा भूग लग रही ते पस कुछ खाने का है तो मुझे लगा मुझे लगा मुझे आई था कि सीनियर तो देना पड़ ज़रूरी है तो मैरा अपने एक दूम घर के बने भी सब्सक्राइब दोनों साइड रहा हूं मैं फर्स और सिक्स्टर में तो इसलिए आइकें रिलेट की दिया भी है लगडू के डब लिये भी है तो फिर इट कमस तो फूल सर्कल जो मैंने पहले होगा था तो वट हां फर्स दे बड़ा थोड़ा सा एक्साइटे रहता है अदमी नाचरली और फर्स नाइट थोड़ी मुझे वहां पर दराबनी लगी थी बट क्योंकि नोवमेट होगी तो गडेट्स बाहर भागनी के वाज़ आ रही थी और बट ठीक है यू विद रहल पफ यूर कोसमेट्स जब कोसमेट्स में साथ होते हैं तो तुम्हे तना लगता तो यू गेदे इन ग्रेट अपButंदे तो तो दागेट्स आएट तो टॉएट्स इसपी आखनेट्स अंपर भाएट्स चैप्छिई श्यूर कीज रिखवय नहीं थी राती गंदी मिस्कनश्फशिप्श्या है यू रिख चूट थो फ्टीन क्यू पो अूटाइस् तो So, I think SSB is not at all tough for that guy So, the syllabus for SSB is you only It's not from a book or a video, so everything will come from a book So, we will come from a book So, we are the syllabus So, this is why you have to know yourself, your weaknesses, your strengths, how you are So, that is the syllabus for SSB So, it's not really tough for you You are the syllabus So, it's ready for you Smile is a brahmaster in your SSB If you are angry somewhere, just smile and say Sir, I am not aware, but I will let you know in conference So, I will read about it, you can say it So, don't know, there is no problem But I am not aware, but I am not aware, but I will read about it So, be confident, smile and smile So, be confident, smile and smile So, it's good for you So, smile is your brahmaster So, look at SSB So, you can speak in any language in Hindi, English, Marathi Marathi It's not Hindi, English But, you have to think that all the tests are in English You see, screening, making a story Or, intelligence test Or, psychological test Or, psychological test Group planning exercise Which you are writing All in Hindi All in English So, you have to master English So, you have to master English Okay? Few odd cases In which the pure Hindi In Hindi But, that's because It was because It was the quality that people In SSB That he will do Handle But, why be that guy? You know If we have a score shot clear Then, we should work on our weaknesses If we are not working on our weaknesses How will we explain this in SSB? So, if we have a weakness in communication, sales, English So, work on that In fact, I had a lot of problems In English Because In initial years I was studying Hindi Medium-type schools In Bhavina Jhansi In small areas So, There was not a lot of development But, my dad was posted to Delhi And, suddenly He put it to Convert School And, I didn't know anything I didn't know Teachers were acting like I was going to go But, I somehow learned And I managed myself Even for SSB also So, writing sales I was poor So, I worked on that Then, Army background Yes, bro Army background My very dangerous Army background My father is 5th generation And, I was going to be 6th But, Medical reasons I didn't know But, No problem My new dream is To send you to India And, To send me to my squadron So, So, I was from India So, I was from India But, Generally, If someone asks me I say From the champion Squadron So, That was amazing feeling I think Nothing can replace that In my 3 years There in India So, That was amazing Ok